मित्रो हुँ इना चावडा गुजराती विशाईनो पाठ बे खीजडिये टेकरे ने समझूती आजे आपिश खीजडिये टेकरे बाड़नी एक्जाम नी द्रश्टिये बाड़नी परिक्षान नी द्रश्टिये खुब महत्वनों छे आपाठ माथी तलपदाश शब्दो शब्द समुम माटे एक शब्द रूटी प्रयोग जेवा व्याकरण ना प्रश्णो तथा हेतु लक्षी प्रश्णो एक वाक्यामा जवाब वाला प्रश्णो बेतल वाक्यामा उत्तरवाला प्रश्णो सव विस्तार उत्तरवाला प्रश्णो तथा गद्य खण्डने काल स्थान रिती प्रमाणे विचार विकास ना क्रम्मा गोटवी फरिती लखो आवा प्रश्णू आप पाठ माती पुचाय शके चे आथी आप पाठ खुब महत वनों चे पाठ नो साहित्य प्रकार छे नवलिका औने पाठ नाल लेखक छे चुनिलाल मडिया चुनिलाल कालिदास मडियानो जन्म इस्विशन ओग्णिसो बाविस औने आवसान इस्विशन ओग्णिसो अडिसट मा थयू अतु चुनिलाल कालिदास मडियानो जन्म राजकोर जिल्लामा आवेला धोराजिमा थयू तो तेवो उग्णिसो उग्ण चालिसमा मैट्रिक अने उग्णिसो पिस्तालिसमा मुंबाई नी सीडन हाम कॉलेज मा थी बिकॉम थै मुंबाई थी प्रकासित थता चन्मभुमी देनिक जोडाया बार वस जेटलो समय मुंबाई मा आवेली यूसिस ना गुजराती विबाग मा काम कर्यू यू एस आई एस यूसिस तेमने नवलिका नवलकता नाटक विवेचन तेमच काव्यक्षेतरे खेरान कर्यू व्याजनो वारस विरा विराने चायडी लेलूरी धरती भा एक, बे, सदरा जेशंगनो सालू, वगेरे नवलकताओ, गुगवाता पूर, सरणायना सूर, अंतस्त्रोता वगेरे वार्टा संग्रो, रंगदा, सुन्यसेस, रामलो, रोबिन हुड, वगेरे एकांक्याने त्री अंकी नाट्य संग्रो आप्या छे, तेमने चोपाटीने बाक्डे थी, हल्वी शैलीना दिमद्दो, वार्ता विमर्ष, साह मुर्ग, सुवर्ण मुर्ग, वगेरे विविचन संग्रो आप्या छे, तेवो, रंजित राम सुवर्ण चंद्रक, तथा, नर्मद सुवर्ण चंद्रक थी सम्मानित थया छे, आथाई, लेखक विशेनी माहिती, प्रस्तावन अमा जे पाट विशेनी माहिती आपी छे, ते जोईये पहला, जिवननी कार्मी गरीबाईवत चे, धबक ता, पित्रु रदैई, बोजानी रदैद्रावक, मनस्थिती सव कोई भावक नू कार्जू विंदी नाके, तेवी करोण चे, भूक बुंडी चे, अने गरीबाई वस्मी चे, ए सूं करे, के सूं करावे, ए आ नवलिकानो वरणई विश्याई छे, कहे वाता, अम्रुत बालक नू रेश्मी वस्त्र लेवा, पोजो ठंडी मा उगाडा शरीरे जजू में चे, समा जिवननी आव वर्वी वास्त विक्ता, पोजाना करतुतो भुलावी ने, तेना परिवार जोडे, सर रदैतानों तंतु सांधे शे। बोजाना बैनी सामे मास्तर परिवारनू अमी भरेलू अभैवचन वारतानो सुखांत सर्जी सर्जकनी कल्पनातित सफलतानो परिचय कराले छे बोजानी लाचारी दिनता सामे मास्तर दमपतिनी उदार्ता सदेव स्मरणिय बनी रहेशे पाठनो वारतानो नायक शे भोजु अने भोजानी पतनी आ वारताना अन्य पात्रो चरित्रनी वाद करिये तो मुख्य अतो छे आप वारतानो नायक भोजु अने तेनी पतनी पोष्ट मास्तर अने तेनी पतनी अने भोजाना बालको आ सिवाई पन आ वारतामा अन्य पात्रो चे खीजडिये टेकरे नवलिकामा लेखके जीवननी कार्मी गरीबाई सामे जजुमता पोजानी रदै द्रावक परिस्थितिनु वरण कर्यु छे ग्राम परीवेश्मा गरीबीथी सबडता मान्वेनो दयनिय आलेखन करती आ वारतामा बोजो एक खराब कारिय करतो एक मजबूर मानस छे परन्तु आ वारतामा खराब कारिय करता मजबूर मानस मा पन रदैनी केटली अमीरात होई ए वात अहीं कलात्मक रिते मुकाई छे पोजो पोताना परिवारना रक्षण माटे जे जे काई कारिय करे छे न परिवारना रक्षण माटे करे छे वारतानी शरुवात जोईये तो हीरण नदीना हेठळ वास एटले के नीचे ना पटमा हीरण नदीना हेठवास ना पटमा खी जडिया टेकरानी नजीक नदीना खुला पटमा पोजो ओने तेनु कुटुम रहे छे अवे आडे दिवसे तो पोजाने कुबा के कोई जुपडानी जरुर होती न थी एक खुला पटमाज रहे छे परंतु परिश्थिती अवे सियाडानी छे आथी सियाडाना समयमा पोजाने एवु लागे छे के आ वर्षे थंडी अतिशाई पडवानी छे अने आ तेनी परिश्थिती आवर्षे वी बनचे के थंडी थी बचुवा माटे रक्षण मिलवा माटे तेने पहले थी ज तैयारियो करवी पडशे आथी भोजो अने तेनी पतनी तरण चार दिवस्नी अंदर चार एक दिवस्नी अंदर एक तल बावल यानी साठी नो कुबो एटलेक एक जुपडू बनावी लेशे तेनी अंदर तेन तेन बननेव भोजो अने तेनी पतनी अने तेना चैर बालको समाई तेटलोज कुबो ते बनावे छे परन्तु तेने तेना नागापुका बालको जया ठंडीमा ठुठवाई रहा छे तेनों विचार आवे छे आथी दे विचार चोरी करवानों करे छे ए माध्यानी हाट एटले के एक दुकान छे माध्या नामना व्यक्ती नी दुकान सामेटा गलटागर जोई रहे छे के पोते के ओ जवान होतो त्यारे ते चोरी करतो होतो च्यारे पोतानी जुवाने नू चड़तू लोई अतु त्यारे ते चोरी करतो होतो अने आवे ते चोरी करने पोतानी गुजरान चला अतो होतो परन्तु हवे तेनू चड़तू लोई रह्यू नती अने हवे आ ढ़लती अवस्ताये जो चोरी करवा जाई अने चोरी करता पकड़ाय जाई अने शक ना दायराम आवी जाई तो तेने गामना पसाय तो एटले के चोकीदारों रखेवाल करवावालों अने गाम लोकों तेने ढोर मार मारे चे ते सहन करी शकेन नहीं आथी बोजो एक बीजो विचार मुके छे एक बीजो विचार तेना मनमा आवे छे खटना एक सांजे जे सांजे आ विचार करे चे ते सांजे घटना एक एवी बने छे के पोस्ट मास्टर ना घरे घणा वर्सो बाद एक पुत्र नो जन्मत थाए छे परंतु कम नसीबे उल्थाई छे के पोस्ट मास्थर नुदिकरो दिक्रो मृत जन्मेलों छे अथवा तो जन्मेला पछी मृत पाम्यों छे आवा समाचार भोजा ने मले छे आथि भोजा ना मन मा विचार आवे छे के खिजडिया टेकरे आ मृत बालक ने खिजडिया टेकरे, खिजडिया टेकरानों उप्योग, आ मृत बालकुने डाटवा माटे, थतो अतो, आथी तेने विचार आवेचे के पोस्ट मास्टर ना बालक ने पण, अहिज डाटवा मा आवशे, अने पोस्ट मास्टर ना घरे, गणा वर्षो बाद दिकरो थयो ने, पण, मृत अउतरेलो, आथी तेने सरसमजाना मोंगायेवा रेश्मी वस्त्र माँ विटालेचे, अने आ खिजडिये टेकरे डाटवा माँ आवेचे, जेवा लोको घरे जायेचे, अने एकदम शान्ती छवाय जायेचे, वातावरणमा रात पड़ी जायेचे, वदू पड आथ फेरो करवानू, आथी आ अभ्यासना कारणे एक जराग पन खरोचे कपड़ामा आविया वगर ए बालकने बार निकाले लेचे, अने बालकने जेवा बार निकाले ने हात मा लेचे, तेवा एक जराके बालक सेज सल वडेचे, थोडी शान्तो तेने एवु थायेचे, क क्या एक कोई खविसनी रमत्तो नथीने, खविसने लेके एक प्रकारनू भूत, जे गामना लोको मानता आता पहले पन ने हजु पने वी अंदस्रद्दा रही छे के भूत प्रेतो हो आई छे, तो एके इमके के आ भूत प्रेतनी कोई रमत्तो नथीने, पड़न तु बालक सेज वधू सरव मा मने चे अने उलागे चे के बालक रड से, अने जो रड से तो तेनो अवाज गाम मा जशे अने गामना लोकोई आउसे, तो तेनी करतू ताखु गाम जाने लेशे, आथी ते बीक ने अमारी ओ फटा फट त्याथी तेकरो उतरी जाए चे, एक तो बीक प करेया चे, अने अवे पोते अवे केकलू जीववानों चे ते आ बाल हत्यानू पाप पण हवेले, आथी ते फटा फटा खिजड यो टेकरो उतरी जाए चे, अने पोतानी पतनी जिया अजु शुदी जागे चे, जीवली, जी अजु शुदी जागे चे, इसा माटे जाग आगे चे, के तेनों पती, खापण, नू कपडु लेने आवसे, एले के जे बुत बालक ने विटालेलू कपडु छे, ते कपडु लेने आवसे, ए आसा है, ते तेनी पतनी अजु शुदी जागती आती, परन्तु ते चोकी जाए चे, के भोजो कपडानी बदले, ए जीव ुता बालक ने लईने आवे चे, आने और बालक रड़े चे, और रडवाना अव схथी, तेनी पतनी ए बालक ने ले चे, और आने मात्रु गोद्री उसमां मलताज बालक शांते थाई चे बोजो अने तेनी पतनी विचार्तों करेशे के सु करिए आ बालक नुँवे अने पोते बले गरीबाई छे गरीबाई मा जीवे छे परंतु एक मानविय परिस्थितीने आधार एटले के मनमा मानवता लावता ते आ बालक फरी पोष्ट मास्टर ने सोपवानो निणे लेशे अने पोष्ट मास्टर ना घरे जाए छे पोतानी केवी परिस्थिती थशे ए विचारे पन छे छता पन ते पोष्ट मास्टर ना घरे जाए छे अने पोष्ट मास्टर ने तेनू बालक सोपे छे परंतु पोष्ट मास्टर अने तेनी पतनी ने अंदर मीठो जबडो थाई जाए छे, कहें बोलाव वगेरे वगेरे समानादो था फाय छे अने पोस्ट मास्टर तो खुब कुष थाई जाय छे, बे परिश्थिती छे, बे व्यक्ति नी करोण परिश्थिती छे, कया बी व्यक्ति, तो के एक भोजो छेंगे घणा समय थी सरीर नूँ उपर नुँ अंग ढ़ाकवा माटे एक केडियू पण मढन संते केडियू पण मल ओते एक चौन एक चरुनी पेरित एक चौनी पण अथिश कुक्कीया थी एकदम घसाई गई अती आवी तेनी परिस्थिती छे बिजी तरब परिस्थिती छे पोस्ट मास्टर नी जेने घणा वर्षो थी पुत्र मल्यो नती अने पुत्र नी पुत्र नी ब्राप्ति थाय चे तो ते पन मृत्त छे जायर थाय चे परंतु अहीं पोस्ट मास्टर पूस्ट मास्टर दमपती खुबज खुश छे के तेनो दिक्रो अजी जीवे चे अने भोजाना कारणे तेनो दिक्रो पाच्वावियो नए तो ते खोदाईली कबर अती तेनी अंदर डटाईलो तो तेनी अंदर ते मरी जते भोजो जो मुकीन आवे होते तो परंतो पूस्ट मास्टर थी पूस्ट मास्टर आ भोजा ती खुश थाई जाए छे परंतो भोजो तो बस एक के छे के बस मारा बालको जे नागा पुगा छे भर्तनी बनि तो पोउष्ट मास्टर बनी अंगेतं। यक्तिने जेनी जरुरियार वधू जरुरियात वधू वईने तेज वस्तु यक्ति मांगे अहीं भोजो अने तेना परिवार माटे तेने कपडानी जरुरतीन ते कपडाना कारणेच तेने मृत बालक ना शरीर परती कपडू लेवा माटेच तेने अब दू कारिय करी वदू अने आती भोजो मात्र इन्नाम मा कपडुज मांघे छे अने अहीं आ वार्तानों सुखद अन्त आवे छे वार्ता ने शरुवार्त दुखद परिश्थीती थाये छे भोजो बोजानु परिवार अने पोस्ट मास्टर दमपती बंणेव ना जीवन मा एक दूख छे अने वार्ताना अंत मा बन्योंनु दूख दूर थाये चैने वार्तानो सुखद अंत आवे छे हवे पचीना विडियो मा आपड़े पाना प्रमाणे इलेके पेज प्रमाणे आपड़े वार्ता जोएश्व आभार